नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे C G V T S portal के बारे में, Chhattisgarh Vehicle Tracking System. इस पोर्टल को लॉगिन करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे अपना यू आर एल डालेंगे, जो है C G V T S dot Tracolate dot in. इस यू आर एल को डालने के बाद सबसे पहले हमारे सामने आ जाएगा लॉगिन का पेज। लॉगिन के पेज में हम हर डिस्ट्रिक्ट को अपना अपना एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड दिया गया है। जैसे हमारे सामने है रायपुर का, रायपुर की लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पर दी गई है। उसके बाद यहाँ पे हम लॉगिन करने के बाद लॉगिन करते ही लॉगिन करते ही सबसे पहले हमारे सामने आ जाएगा डैशबोर्ड। डैशबोर्ड में हर व्हीकल का अलग-अलग अपना स्टेटस अलग-अलग कलर के साथ दिखाई देगा। ये सबसे पहले हमारे सामने आता है मूविंग व्हीकल। मूविंग व्हीकल को हम शो कर रहे हैं ग्रीन कलर से। ये उन गाड़ियों का काउंट दिखाएगा जो गाड़ियाँ अभी मूविंग कंडीशन में हैं, जिनका इंजन ऑन है और वो अभी मूव कर रही हैं। उसके बाद आता है आइडल व्हीकल। आइडल व्हीकल को हम शो कर रहे हैं ऑरेंज कलर से। आइडल व्हीकल में उन गाड़ियों का काउंट दिखाई देगा जिन गाड़ियों में अभी इंजन ऑन है और वो पर एक जगह पर रुकी हुई है, वो मूव नहीं कर रही है। उसके बाद आता है स्टॉप्ड व्हीकल। स्टॉप्ड व्हीकल में हम उन व्हीकल्स का काउंट देखेंगे जो इनका अभी इंजन ऑफ है और वो अभी मूव नहीं कर रही हैं। फिर आता है अदर व्हीकल। अदर व्हीकल उन व्हीकल्स का काउंट हमें शो करेगा जो अभी नो नेटवर्क जोन में है, जो अभी नेटवर्क जोन में तो नहीं है, बट जैसे ही हमारे पास वापस से सिग्नल आ जाता है तो हम वापस से उससे जो भी टाइप के अलर्ट है वो देख सकते हैं। हर गाड़ियों में अलग-अलग डिटेल्स होती हैं, हम जिन्हें देख सकते हैं व्हीकल में जाके। व्हीकल में जाते ही हमारे सामने आएगा लिस्ट और मैप। लिस्ट में ओपन करते ही हम लिस्ट द्वारा जो भी डिटेल है गाड़ियों की वो हम यहाँ पे देख सकते हैं। मैप में ओपन करने के बाद हमें मैप के द्वारा जो भी डिटेल है गाड़ियों की वो दिखाई दे देंगी। हम यहाँ पर जूम करने के बाद देख सकते हैं, हम किसी भी एक गाड़ी को क्लिक करने के बाद गाड़ी की डिटेल यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे हमें दिखाई दे देगा गाड़ी का नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर और बाकी जो भी डिटेल है हम वहाँ पर ड्रैग डाउन करने के बाद देख सकते हैं। ड्रैग डाउन करने के बाद हमें गाड़ी का जो एड्रेस है, जो भी एड्रेस है, जैसे वो अभी जहाँ रुकी हुई है, यहाँ पे खड़ी है, उनका एड्रेस दिखाई दे देगा, उसका लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड दिखाई दे देगा, उसका जो स्पीड है, डिस्टेंस है, वो सारी इस प्रकार की डिटेल वहाँ पर दिखाई देंगी। अगर कोई गाड़ी पहले से नो नेटवर्क जोन में है और हमें देखना है कि वो कहाँ कहाँ गई थी, उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे ट्रेल का। ट्रेल में आते ही हम अब उन गाड़ियों को सेलेक्ट कर लेंगे जिनका हमें डिटेल देखना है। यहाँ पे गाड़ी सेलेक्ट करने के बाद जिस टाइम का हमें डिटेल देखना है वो हम देख सकते हैं। ट्रेल में हम मैप में देख सकते हैं कि गाड़ियाँ कहाँ कहाँ पे मूव हुई हैं। तो व्हीकल की डिटेल्स जाने के लिए हम जाएंगे व्हीकल के मॉड्यूल में।
यहाँ पर हम देख सकते हैं गाड़ियों का अलग-अलग स्टेटस। यहाँ पे जैसे हम देख सकते हैं, हमें किसी भी गाड़ी को अगर मैप में देखना है तो हम मैप में जाएंगे। मैप में जाने के बाद यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वो गाड़ी आइडल में है। आइडल में है इसका मतलब ये है कि वो गाड़ी अभी इसका इंजन तो ऑन है पर गाड़ी अभी मूव नहीं कर रही है। यहाँ पर ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे गाड़ी की डिटेल दिखाई देंगी और यहाँ पर जितने भी गाड़ियों का डिटेल है सामने हमें एड्रेस दिखाई दे देगा, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड दिखाई दे देगा और यहाँ पे डिस्टेंस और इसका जो भी स्पीड है वो गाड़ी का दिखाई दे देगा। गाड़ियों का स्टेटस जैसे ही अपने आप बदलता है यहाँ पर उसका स्टेटस भी चेंज हो जाएगा। जैसे हम देख सकते हैं ये ग्रीन कलर दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि गाड़ी मूविंग कंडीशन में है। मूविंग कंडीशन में साथ साथ उसका लोकेशन भी दिखा देगा कि वो अभी कौन से जगह पर है। उसके साथ साथ लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड भी दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगर गाड़ी फिर से अपना स्टेटस बदलती है तो फिर से वहाँ पर उसका कलर चेंज हो जाएगा। हम जैसे कि अभी देख सकते हैं कि ये गाड़ी है मूविंग के स्टेटस में। अगर ये आती है अदर यानी नो नेटवर्क जोन में तो इस गाड़ी का जो स्टेटस हो जाएगा वो हो जाएगा ब्लू कलर में। जैसे ही सिग्नल मिलता है हमें वापस से तो गाड़ी वापस से अपने मूविंग, आइडल या फिर स्टॉप के कंडीशन में दिखाई देंगी। और अगर हमें गाड़ी को देखना है कि वो पहले कहाँ गई है, कहाँ पे कौन सा पाथ उसने कवर किया है, तो हम जाकर देखेंगे ट्रेल में। ट्रेल में जाने के बाद हमें दिख जाएगी गाड़ी कि वो कौन-कौन सा डिस्टेंस कवर की है, कहाँ कहाँ पर उसने अपना अलार्म जनरेट किया है और कहाँ पर वो चली है। जैसे कि हम देख सकते हैं इन गाड़ियों को चालू करके ये कौन से पाथ में जा रही है, कौन सा इससे अलार्म जनरेट किया है, हम यहाँ पर एक अलार्म पे क्लिक कर कर देख सकते हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इसका अलार्म आया है डिवाइस मूविंग, यानी इस लोकेशन पर इस गाड़ी की जो अलार्म थी वो मूविंग स्टेटस में थी। यहाँ पर हम और भी डिटेल देख सकते हैं कि इस गाड़ी का जो नंबर है, इसका जो स्पीड है, इसने क्या डिस्टेंस ट्रैवल किया है उस टाइम पे और कितने टाइम तक ट्रैवल किया है। हम ट्रेल से ये भी देख सकते हैं कि कौन सी गाड़ी कितने टाइम कौन से पोलिंग बूथ पर गई है, पोलिंग बूथ पे कहाँ से कितने टाइम तक वो जा रही है, उसकी डिटेल हम यहाँ पे ट्रेल पर ही चेक कर सकते हैं। हम जैसे कि देख सकते हैं ये गाड़ी हो सकता है इस पोलिंग बूथ से इस पोलिंग बूथ पर गई है, तो इसने जितना भी ट्रैवल किया है, जो भी लोकेशन ये ट्रैवल किया है, हम यहाँ पर मैप पे देख सकते हैं। इस यहाँ पे हमें गाड़ी की टाइमिंग भी दिखा दे देगी कि इस टाइमिंग पे इस टाइमिंग पे इसने इतनी स्पीड कवर की थी और ये इतने टाइम से इतने टाइम तक चली हुई थी। इस गाड़ी की डिटेल हम देख रहे हैं यहाँ पर इसका जो स्पीड था, इसने उसका एवरेज स्पीड इतना कवर किया था, डिस्टेंस इसने 5.1 किलोमीटर यहाँ पर ऐसा कवर किया था और टाइमिंग यहाँ पर हम देख सकते हैं। इसके बाद आते हैं हम जियो फेंस में।
हमने हमारे पोर्टल में पहले से ही पोलिंग बूथ का जो लोकेशन है, उसका जो जियो फेंसिंग है वो ऑलरेडी कर रखा है। जैसे ही हमारा जो व्हीकल है वो पोलिंग बूथ में एंटर करेगा, हमारे पास जियो फेंस एंटर का अलार्म आ जाएगा। जैसे ही वो जो भी डिटेल वहाँ पे हमें आएंगी पोलिंग बूथ में एंटर करने के बाद, उसका अलार्म हमारे पोर्टल द्वारा जनरेट होते रहेगा। I hope आपको ये हमारा पोर्टल अच्छे से समझ आ गया होगा। लेकिन अगर इस पोर्टल के बारे में और भी जानकारी चाहिए या इंक्वायरी चाहिए तो आप हमारे लैंडलाइन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा लैंडलाइन नंबर है zero double seven one three five four zero triple four. धन्यवाद।